आप सभी का मेरे चैनल पर पुरह स्वागत करता हूं आशा करता हूं कि आप सभी सवस्तूंगे महादेव की क्रिपाप सभी पर सदाय बनी रहे गिवीडियो 11 अक्टूबर 2023 वेडनस डे आनि कि बुद्धवार के दैनिक राशीफल के बारे में एक सामानने विश्टेशन होत आपके सुविधा के लिए राशीफल एक दित पहले प्रदर्शित होता है हर राशी के साथ दिन का उपाय भी बताया जाता है अवश्य चलेंगे राशीफल के तरफ लेकिन एक बार उससे पहले दिन के पंचांग पर संग्शिप सी नजर डाल लेते हैं पंचांग के चंद्रमा सिम्ह में रहेंगे नक्षत्र रहेगा मगा सूर्य महराज कन्या में रहेंगे उनका नक्षत्र रहेगा हस्त विशेश मूरतों की बात करते हैं ब्रह्म मूरत 4.40 एम से 5.30 एम अभीजीत मूरत नहीं होता बुदवार को और अमरित काल 4.26 एम से 6.14 एम अश्यू मूरतों में यदि आपको घर से निकलना है तो एक बार गणेश 40 का पहट कर गहीं घर से निकल लिएगा तो यह ता पंचांग चलेंगे राशी फल पर शुरुआत करेंगे मेश के साथ शुरुआत करेंगे मेश के साथ दिन ठीक ठाक सा देख रहा है कोई जादा प्रॉब् प्रॉब्लम थोड़ी बढ़ रही है कुछ भी सरकारी कारे टक रहे थे उनको पूरा करने के लिए आज का दिन अच्छा है और जो लोग सरकार से सम्मंदत कुछ कारे करते हैं उनके लिए भी आज का दिन काफी अच्छा जाने वाला है तोड़ी क्रियेटिविटी अपने जीवन में लाईए आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा जातकि इंवेस्मेंट की बाता कर सकते हैं करियर जैसा मने अभी कहा कि सरकारी सम्मंदत कारे करते हैं लाब होगा और आगे बढ़ने के आज चांसे मिल सकते हैं बिजनस में अपने बिजनस की डीटेल्स लोगों क से कम बोलिएगा विवाहिक जीवन तो आज का ठीक दिकरा स्टूरेंस के लिए आज का दिन बहुत अच्छा नहीं है कहीना कहीं आपके विरुद्ध चीज़े जा सकती हैं सेहत के इसाफ से पेट के दर्द तंक कर सकते हैं पेट सम्मदित प्रॉब्लम तंक कर सकती हैं सरव रखिएगा गाइडेंस के विशक्ता दिख रही है समय आपको थोड़ा अपने जीवन में अथोरिटी वापस लाइए कुछ लोग आपके जीवन को चला रहे हैं इसके बजाए आपको अपने जीवन को आगे ले कर जाना चाहिए इस सब पर काम कीजेगा गुस्ता थोड़ है आज का दिना उनके लिए अच्छा रहेगा जहां तक बिजनस की बात है जो कारे टक रहे थे पूरे होने की पूरी संभावना है अगर आप ट्रेवल टूरिजम से समंदित कोई कारे करते हैं तो बहुत अच्छा दिन जाएगा लव लाइफ में क्लैरिटी की कमी रहेगी बहुत अच्छा दिन नहीं है विवाहिक जीवन में भी थोड़ी सी प्रॉब्लम यहां पर दिख रही है जहां तक स्टूरेंट्स की बात है बहुत शुब दिन है कुछ ना कुछ अच्छा आपके साथ हो सकता है सेहत के इस आपसे नेंद रंग से नहीं आएगी स्लीव डि अपका 80% जैमिनाय मिथुन अपनी इन सिक्यरोटीज पर काबू पाईए क्योंकि उनके कारण ही आगे नहीं बढ़ पारे भरोसा मत कीजेगा किसी पर भी आज आपको धोका मिलेगा अपने कारियों को पूरा करने के लिए बहुत अच्छा दिन है किसी से मदद भी मांग सक करेगी जहां तक बिजनस की बात है थोड़ा सा अपने ऊपर ट्रस्ट बढ़ाना पड़ेगा अपने इंपलॉईज पर अपने काम पर अपने स्किल्स पर तभी चीज़ें आपके लिए बैटर हो पाएंगे जहां तक लव लाइफ की बात है दिन यहां पर ठीक दिख रहा क शुबता ले करा रहा है जहां तक उपाई की बात है आपको गणेश चलीसा का एक बार पाठ करके गणपतीजी को फलो का भोग लगाना है शुबंक्य आपका तीन कला है आपका ग्रीन भाग्य प्रतिशत है पचासी प्रतिशत कैंसर कर्क आज फ्रस्ट्रेशन और सामेशा गलत जगा पर निकलता है तो थोड़ा सा अपने गुस्षे पर नियंतरन रखेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा आज नुकसान थोड़ा हो सकता है खर्चे अत्य दिख बढ़ सकते हैं तो थोड़ा सा आज का दिन आपका नकरात्मक दिख रहा है उस हिसाब से की खर्चे बढ़ सकते हैं और और जब खर्चे ज़ादा होते हैं एक्सपेक्टेशन से ज़ादा होते हैं तो वेक्ती थोड़ा परेशान होता है सेहत का अभी ध्यान रखेगा इमोशनली आप एंड डाउन बहुत रहेगा लेकिन आइडियास बहुत अच्छे है जहां तक investment की बात है बिलकुल मत कीजेगा career के हिसाफ से दिन ठीक है थोड़ा सा devotion आपको और दिखाना पड़ेगा business के हिसाफ से दिन बिलकुल भी अच्छा नहीं है एक तो गलत निरने ले सकते हैं और already जो problem चल रही है वो बहुत परिशान करेगी आपको जहां तक love life की ब बात है बहुत शुब दिन है कोई exam आदी बड़ता है बहुत अच्छा करेंगे सेहत की साफ से हिरते संबंदित रोग और आखों से संबंदित रोग तंग करेंगे सरवाश्टक में बारवास्तान बली है तो खर्चे तो बढ़ते होई देखे रहे हैं आपके लिए उपाई रिलैक्स रहिएगा इन्वेस्मेंट की बात करें तो स्पेकुलेटिव मार्केट से दूर रहेगा लेकिन जैसा मने कहा प्रॉपर्टी में अगर इन्वेस्ट करना चाते हैं तो दिन अच्छा है लव लाइफ ओ सारी करियर के हिसाब से दिन ठीक है थोड़ा सा कॉम्पेट रहेगी आनि कि आपको शायद अपने future को लेकर अपने relationship को लेकर आज question मन में आएंगे कभी-कभी होता है ऐसा discuss कर लीजेगा विवाहिक जीवन आज अपने वानी पर बहुत नियंतरन रखेगा problem देख रही है students के हिसाब से अत्यन तो शुब दिन है सेहत hormonal problem दंग करेगी सर right भाग्य प्रतिशत है आपका 80% कोई भी बड़ा निरने लेने जा रहे हैं अभी थोड़ा सा उसको reconsider कीजिए दुबारा सोचिए विचार कीजिए अलग-अलग angles से सोचिए क्योंकि यहां पर दिख रहा है कि कुछ भी जो बड़ा निरने लेने की आप विचार कर रहे हैं अभी भी कई चीजें हैं जो clear नहीं है भ्रमित हैं कई angles से आपको सोचना पड़ेगा तब ही आगे बढ़िएगा वैसे आज का दिन ठीक ठाक दिख रहा है यहां पर बड़ा निरने वाली बात है यहां पर ध्यान देना पड़ेगा इन्वेस्मेंट बिल्कुल कर सकते हैं चेंजेज लाएं तो क्या चेंजेज लाएं उन पर विचार करने का दिन है जहां तक लव लाइफ की बात है वाणी में सौमेता रखेगा अराम से बात कीजिएगा ऐसे बात कीजिएगा कि आप अपने पार्टनर की केर करते हैं कटू शब्द विंगात्पक शब्द से को स अपसर मिल सकता है अगर आप अपने आपको अटेंटिव रखेंगे तो उपाय के सरूप में आपको गणपती जी का ध्यान करते हुए उनको किसी भी मिष्ठान का भोग लगाना है और ओम एक दंतायन महामंत्र का 27 बार जाप करना है शुबंग क्या आपका 9 कल है वाइट भाग्या प्रतिशत है आपका 80 बतिव लिबरा आज का दिन ठीक है बस एक ही चीज़ कहूंगा कि कुछ भी बड़ा करने जा रहे हैं तो उसमें महनत तोर केजिए stability के साथ कीजिए आप चाहते तो हैं कि ये भी कर लें वो भी कर लें लेकिन बीच में ही कहिना कहीं अटक जाते हैं वैसे आज का दिन ठीक है कुछ प्राप्त हो सकता है धनके समंद में इवन कोई बहुत अच्छी knowledge भी प्राप्त हो सकती है intuition भी आज अच्छी रहेगी तो business के इसाफ से भी ठीक दिन है लेकिन यहाँ पर भी कहूंगा कि अपने potential से बहुत दूर है जहां तक love life की बात है मन में purity होने चाहिए विचारों में purity होने चाहिए तभी relationship अच्छा जाल पाएगा अभी ऐसा दिख रहा है कि दोनों ही तरफ से चीजों को छुपाया जा रहा यहां तक बात है सरके रोगतंग करेंगे सरवाश्चक में आपका भाग्य सानत अंतवली है तो भाग्य का साथ तो आपको अवश्य मलेगा आपके लिए उपाई यह है कि आपको ओम लंबो दराया नमहमंतर का 27 बार जाब करके गड़ेशी को किसी भी मिश्ठानका या फलक भोग लगाना है शुबंग के चार कल है आपका ब्ल्यू भाग्य प्रतिशत है आपका असी प्रतिशत कॉर्पिय वरिश्चिक धने के संबंदे बहुत अच्छा दिन है अचानक से धनका लाब हो सकता है लेकिन गुस्ता बहुत रहेगा आज ऐसा लग रहा है कि भौत कीजिएगा अच्छा दिन नहीं है करियर के हिसाफ से दिखिए आपको अगर और बेटर करना है तो थोड़ा सा कुछ और नया सीखना पड़ेगा इस पर विचार कीजिएगा विवाहिक जीवन तो आज सोरी बिजनस की हिसाफ से तो आज का दिन ठीक है बिजनस में आपको marketing strategy पर बहुत काम करना पड़ेगा अगर आप चाहते हैं आपका कोई भी product है कुछ भी a service is heaven अगर आप चाहते हैं कि वो धंग से काम करें धंग से बिके वो customers तक पहुंचे तो थोड़ा अपने marketing strategy पर काम कीजी वहाँ पर कम ही दिख रही है जहां तक love life की बात है ठीक है दिन कोई ज़्यादा problem नहीं दिख रही विवाहिक जीवन भी आज का अच्छा ही दिख रहा है जहां तक students की बात है थोड़ा सा risk लेना पड़ेगा थोड़ा सा अपने comfort zone से निकलना पड़ेगा सेहत infections तंग कर सकते हैं जहां तक सरवाष्टक की बात है आपका अश्टम भावत तवली है तो अचाना से धनकालाब हो सकता है लेकिन uncertainty पूरे दिन बनी रहेगी आपके लिए उपाई यह है कि आपको गनेशी की एक बार आर्ती करनी है कपूर के साथ और उनको किसी भी फल का भोग लगाना है शुब अंक है चार कल है ग्रे भागय प्रतिशत साथ activity की तरफ सकरात्मक्ता की तरफ जाती भी दिख रही है investment बिल्कूल कर सकते हैं career थोड़ा सा अपने कारेश शैली में बदलाव लाई है थोड़ा creative रही है और आज patience बहुत दिखाने पड़ेगी बिजनस के लिए तो आज का दिन बहुत अच्छा है अनिमल प्रोडट्स परण विवाही जीवन पर प्रभाव पड़ा है जादक students की बात है एक नया पन लाना पड़ेगा अपने पड़ने की शैली में सेहत के इसाब से सर के रोग चेस्ट संबनित रोग कफ रोगतं करेंगे सरवाश्टक में आपका सब्तम भावत अन तबली है तो ठीक है एक balance ल बस थोड़ा सा frustration जादा दिख रहा है ऐसा लग रहा है कि छोटी छोटी बातों पर confusion हो सकती है आज और ऐसा चल भी रहा है कि आप कुछ बोलते हैं लोग समझ नहीं पाते हैं और इसके करण arguments होते हैं और आज भी कुछ ऐसा ही होता हुआ दिख रहा है investment नहीं करियेगा मत ब रुकावटे जो आरित उनका अंतो हो सकता है और किसी नई चीज की शुरुआत भी हो सकती है जहां तक love life की बात है थोड़ा सा expectation कम कर लिजे relationship में चीज़ें ठीक हो जाएगी विवाहिक जीवन आज यहां पर थोड़ा जगड़ा हो सकता है वानी पर ने अंतरन रखेगा students क बहुत जल्दी give up भी कर रहें आजकल इस पर भी काम की जीगा सेहत नसों के रोकतं करेंगे सरवाश्टक आपका छटा सान बली है तो व्यर्थ की चिंताएं तो दिखी रही है आपके लिए उपाई यह है कि आपको गणेशी के एक बार आर्ती करनी है और उनको दो घी के द करनना चाते हैं तो उसके लिए आज का दिन बहुत अच्छा है विल पावर अच्छी रहेगी क्रियेटिविटी रहेगी और अपने लिए कुछ स्पेशल करने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है इंवेस्मेंट कर सकते हैं करियर के हिसाब से कॉमुनिकेशन पर ध्या प्रॉब्लम बढ़ रही है विवाहिक जीवन अकेले बन का हिसास रहेगा आज अपने लाइफ पार्टन से कनेक्ट नहीं कर पाएंगे जहां तक स्टूडेंस की बात है अपने कॉम्मिनिकेशन स्किल्स को बेटर कीजिए वहीं पर प्रॉब्लम दिख रही है सेहत के हिसाब से पेट के रोग तंग करेंगे आखों के रोग तंग करेंगे शुबंक है दो कल्य है आपका यलो भागय प्रतिशत है 80% पाइसे मीन आज का दिन आपके लिए देखिए वैसे तो अच्छा देख रहा है बस एक ही चीज कहूंगा कि मानसिक सेहत पर ध्यान दीजेगा इवन शारिदिक सेहत पर ध्यान दीजेगा creativity भरा दिन दिख रहा है किसी नई चीज के शुरुआत दिख रही है जो चीज थोड़ी अनिशित कर रहे थी आपको तंग कर रहे थी उससे निकलते हुए दिख रहे है थोड़ा सा वास्तविक्ता के पास रहिए आप अपने आपको organize कर लीजिए आने वाले टाइम में आपको बहुत अच्छा लाब मिलेगा क्योंगी ग्रहों की स्थिती ही मीन के लिए आने वाले टाइम में बहुत अच्छी बन लिए लेकिन जैसा मैं हर बार कहता हूँ थोड़ा आलस से थोड़ा सा laziness रहती है और planning जादा होती है implementation कम होता है उसके कारण लाब नहीं उठा पाते अभी से अपने आपके मदलाव लाना शुरू कर दीजिए आने वाला टाइम अच्छा है जहां तक investment की बात है बिल्कुल कर सकते है career comfort zone से निकलना पड़ेगा business के हिसाब से भी दिन आज का अच्छा ही दिख रहा है business में थोड़ा content हो जाई है अगर पैसा कमाया है तो थोड़ा enjoy भी कीजिए कहिना भी आपने आपको बहुत जादा involved रखते हैं जिसके करण mental peace नहीं है जहां तक love life की बात है अच्छा दिन है relationship भी नया start हो सकता है विवाहिक जीवन भी ठीक है patience रखनी पड़ेगी जल्दबाजी से बचेगा students अत्यंत शुब दिन है आज कपका भागे साथ देगा सेहत के इसाब से जोड़ों का अदर्द हड़ियों की problem सरवाश्टक आपका चौथा भाव अत्यंत बली है property आदी खहिदने के लिए समय अच्छा है आज का आपके लिए उपाई यह है कि आपको गणपती जी की एक बार आरती करके उनको दो घीके दियर पड़ा करने हैं शुब अंक है नौ कलह है आपका white भागे प्रतिशत है आपका 80 प्रतिशत तो यह था 11 अक्टूबर का राशी फल चैनल पे नए है सब्स्राइब कर लेजिए वीडियो को लाइक कर लेजिए बिलता हूं अगली वीडियो में तर तक के लिए ओंड़ा